हेलो फ्रेंड्स मैं रश्मिय अग्रवाल अपने यूट्यूब चैनल में एक बर फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं आज हम मिलेंगे मैजिकल बटरफ्लाई से जो हमको बताएगी हम किसी संख्या की पूरवर्ती संख्या और अनुवर्ती या परिवर्ती संख्या कैसे निकाल सकते हैं किसी भी संख्या जैसे यहाँ पर है 5, 5 की पूरवर्ती संख्या होगी 4 और 5 की अनुवर्ती संख्या होगी 6 यह बटरफ्लाई हमको यह भी सिखाएगी कि अगर हमारे पास यह बटरफ्लाई ना हो तो हम किसी भी संख्या की पूरवर्ती संख्या और अनुवर्ती संख्या कैसे निकाल सकते हैं जैसे कि यहाँ पर 5 है किसी भी संख्या की पूरवर्ती संख्या निकालने के लिए हम उस संख्या में एक घटा देंगे 5 में एक घटाने पर हमको मिलेगा 4 तो 5 की पूरवर्ती संख्या हो गई 4 किसी भी संख्या की अनुवर्ती संख्या निकालने के लिए हम उस संख्या में एक जोड देते हैं 5 में एक जोडने पे मिलेगा हमको 6 तो 5 की अनुवर्ती संख्या हो जाएगी 6 इसी प्रकास से हम किसी और संख्या की पूरवर्ती संख्या और अनुवर्ती संख्या निकालना सिखेंगे यहां हम देख सकते हैं संख्या 8 है 8 की पूरवर्ती संख्या है 7 हम 8 में एक घटाएंगे तो हमको मिलेगा 7 और 8 की अनुवर्ती या परवर्ती संख्या होती है 9 हम 8 में एक जोड़ देंगे तो हमको मिलेगा 9 इस प्रकार से यह magical butterfly हमको पूरवर्ति और अनुवर्ति संख्या बनाना सिखाती है और साथ ही यह सिखाती है अगर हमारे पस यह butterfly ना हो तो भी हम किस प्रकार से एक को घटा कर पूरवर्ति संख्या और एक जोड़के अनुवर्ति संख्या निकाल सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग